Hello friends, welcome back to all of you on our YouTube channel BEH Classes. आप सभी का ब्रदर्स एजुकेशन हब के यूट्यूब चैनल BEH Classes में स्वागत है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हम अपनी टेस्ट सीरीज़ को। तो फर्स्ट वर्ड आपके सामने है, मुझे जल्दी से बताइए पेट्रोनेज का सिनोनिम क्या बनेगा। आपको इस वर्ड का सिनोनिम बताना है, थर्टी सेकेंड्स का आपके पास टाइम है। तो जल्दी से मुझे बताइए पेट्रोनेज का सिनोनिम क्या बनेगा। Option number A, B, C या फिर डी। ए में कह रहा है एबोमिनेट, बी में कह रहा है डिसअप्रूव, सी में कह रहा है एजिस, डी में कह रहा है लकीली। तो आप मुझे जल्दी से बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा पेट्रोनेज का सिनोनिम, एबोमिनेट, डिसअप्रूव, एजिस या फिर लकीली। पेट्रोनेज का आपको सिनोनिम बताना है, जल्दी कीजिए। पेट्रोनेज का सिनोनिम क्या बनेगा आपको बताना है, एबोमिनेट, डिसअप्रूव, एजिस या फिर लकीली। यस, क्या हो सकते हैं सिनोनिम, ए, बी, सी या डी। जल्दी कीजिए। पेट्रोनेज का सिनोनिम क्या बनेगा? वेरी गुड। देखो पेट्रोनेज करना क्या आता है, सबसे पहले तो हम इसका मीनिंग देखते हैं। पेट्रोनेज करना होता है किसी को सपोर्ट करना। क्या करना? किसी को सपोर्ट करना, यानी अगर हम किसी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रहे हैं, किसी को क्या कर रहे हैं, किसी को हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो हम कह रहे हैं हम उसको क्या कर रहे हैं, हम उसको सपोर्ट कर रहे हैं। यानी किसी को बैकिंग, बैकिंग करना क्या होता है, सहारा देना, ठीक है। तो बैकिंग करना, सपोर्ट करना, प्रोटेक्ट करना या फिर किसी चीज़ की स्पॉन्सरशिप करना। स्पॉन्सरशिप वाले क्या क्या करते हैं, वो भी तो प्रोटेक्शन ही देते हैं ना, यानी उसके लिए सारा खर्चा वगैरह उठाते हैं, तो उसको बोलते हैं स्पॉन्सरशिप करना। क्या करना? स्पॉन्सरशिप करना। तो क्या बन जाएंगे सिनोनिम पेट्रोनेज के? स्पॉट, प्रोटेक्ट, बैकिंग, स्पॉन्सरशिप। तो क्या बनेगा इसका ऑप्शन सही? एजिस। एजिस करना भी क्या होता है? शेल्टर प्रोवाइड करवाना। क्या करना? शेल्टर प्रोवाइड करवाना, किसी को सपोर्ट करना। ओके, तो हमने क्या सीखे पेट्रोनेज के सिनोनिम? सपोर्ट करना, प्रोटेक्ट करना, बैकिंग करना, स्पॉन्सरशिप देना, एजिस, शेल्टर। क्योंकि वर्ड बना कहाँ से है? पेट्रोनेज, पेट्री है ना, यानी फादर। तो फादर क्या करते हैं? फादर हमें सपोर्ट करते हैं, हमें फोर्टिफाई करते हैं, हमारी जो जितनी भी रिक्वायरमेंट्स है उसे फुलफिल करते हैं। तो पेट्रोनेज करना यानी सपोर्ट करना। अच्छा, बाकी ऑप्शंस की बात करें तो एबोमिनेट का मीनिंग क्या होता है आप सभी को पता है, जल्दी से बता दीजिए। एबोमिनेट का सिनोनिम क्या बनेगा, जल्दी से बताइए मुझे। एबोमिनेट का सिनोनिम किसे कहते हैं? एबोमिनेट। यस, जल्दी कीजिए। Synonyms भी आपको बताने हैं एबोमिनेट के, जितने भी आपको Synonyms याद हैं बताइए जल्दी से। एबोमिनेट किसे कहेंगे? यस, जल्दी कीजिए। एबोमिनेट करना, वेरी गुड। क्या करना? हेट करना। क्या करना? हेट करना, उसे हम क्या कहते हैं? एबोमिनेट करना। वेरी गुड। क्या होता है? हेट। Synonyms क्या हो सकते हैं? लॉथ, एबॉर, डिस्पाइज, डिस्टेन, किसी से नफरत करना। क्या करना? किसी से नफरत करना। ओके, नेक्स्ट ऑप्शन देखिए तो डिसअप्रूव क्या होता है? डिसएग्री होना किसी से, अगर हम एग्री नहीं है तो हम बोलेंगे डिसअप्रूव है। क्या है? डिसअप्रूव है। और लकीली क्या होता है? बाय चांस कोई चीज़ मिल जाती है। कैसे मिल जाती है? बाय चांस, तो उसको हम क्या बोलते हैं? लकीली। ओके, तो ये था हमारा फर्स्ट वर्ड। सेकंड वर्ड की ओर चले। यस, ये है आपका सेकंड वर्ड। सेकंड वर्ड है फॉर्चुअस। तो आप मुझे जल्दी से फॉर्चुअस का सिनोनिम बताइए। Option number A, B, C या डी। क्या मीनिंग बन सकता है फॉर्चुअस का? ए, बी, सी या फिर डी, किसे कहेंगे फॉर्चुअस? थर्टी सेकेंड्स का आपके पास टाइम है, आप मुझे जल्दी से बताइए कि इसका सिनोनिम या इसका मीनिंग क्या बनेगा। डेलिबरेटली, बाय चांस, एनकरेजमेंट या फिर एपोक्लिप्स। चार ऑप्शन है, deliberately, by chance, encouragement, apocalypse. Fortuitous synonyms आते तो Synonyms भी बताइए, किसे कहेंगे fortuitous? Option number A, B, C और D, which one is the correct one? Do fast. Fortuitous का सिनोनिम क्या बनेगा, जल्दी से बताइए मुझे। फॉर्चुअस का सिनोनिम क्या बनेगा? डेलिबरेटली, बाय चांस, एनकरेजमेंट या फिर एपोक्लिप्स। Very good. फॉर्चुअस का मीनिंग क्या होता है? जो चीज़ हमें कैसे मिलती है, जो चीज़ हमें फॉर्चुनेटली मिल जाए। कैसे मिल जाए? फॉर्चुनेटली, बाय चांस मिल जाए। कैसे मिल जाए? बाय चांस या फिर बाय लक मिल जाए, उसे हम क्या कहते हैं? फॉर्चुअस। और हम क्या कह सकते हैं, कैसे मिल जाए? एक्सीडेंटली, एकदम से हो जाए, है ना, कोई प्री प्लान नहीं था, बस एक्सीडेंटली कुछ हो गया, तो उसको बोलते हैं फॉर्चुअस। एक इसके लिए एक इडियम होती है, हेवन सेंट है ये तो चीज़। क्या है ये चीज़? हेवन सेंट है, यानी भगवान से मिला हुआ आशीर्वाद है। ओके, तो ये थे हमारे पास फॉर्चुअस के सिनोनिम। अच्छा, बाकी ऑप्शंस की बात करते हैं। तो मुझे जल्दी से बताइए डेलिबरेटली का मीनिंग क्या होता है। आपके लिए क्वेश्चन है, बताइए डेलिबरेटली का मीनिंग क्या होता है, जल्दी से कमेंट कीजिए। डेलिबरेटली का मीनिंग क्या बनेगा? यस, टू फास्ट। किसे कहेंगे डेलिबरेटली? जल्दी कीजिए भाई। डेलिबरेटली का आपको मीनिंग, आपको सिनोनिम बताना है। यस, डेलिबरेटली इसका मीनिंग है जो वो इसके वर्ड में ही छुपा छुपा हुआ है। तो बताइए मुझे जल्दी से डेलिबरेटली का सिनोनिम क्या बनेगा। यस, Very good. देखो डेलिबरेटली का मतलब क्या होता है? अपनी मर्जी से। क्या कहेंगे? अपनी मर्जी से। देखो डी ई एल को याद कर लो, दिल है ना, अपने दिल से। नहीं तो ये देखो वर्ड आ रहा है लिबरेशन या लिबर्टी। लिबर्टी का मतलब क्या होता है? स्वतंत्रता। तो अपनी स्वतंत्रता से, अपने मन से, अपनी इच्छा से अगर कोई काम करता है तो हम बोलेंगे डेलिबरेटली किया है। क्या किया है? डेलिबरेटली, यानी वॉलेंट्री। वॉलेंट्री का मीनिंग भी क्या होता है? अपनी मर्जी से। ओके, तो डेलिबरेटली मीन्स वॉलेंट्री, अपनी मर्जी से अगर हम कुछ काम करते हैं। अच्छा, एनकरेजमेंट क्या होता है? सभी को पता है एनकरेज करना यानी किसी को पुशअप करना, यानी कि तुम कर सकते हो, you can do this, तो उसको बोलेंगे एनकरेजमेंट करना। ओके, लास्ट ऑप्शन है आपके पास एपोक्लिप्स। अब मुझे जल्दी से एपोक्लिप्स के मीनिंग बताइए, किसे कहते हैं एपोक्लिप्स? आपको इसके सिनोनिम, इसके मीनिंग जो भी आपको आता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या होगा एपोक्लिप्स, किसे कहते हैं एपोक्लिप्स होना। जल्दी कीजिए, आपको जो डी ऑप्शन है एपोक्लिप्स, उसका मीनिंग, उसका सिनोनिम बताना है। जल्दी कीजिए, एपोक्लिप्स किसे कहेंगे? एपोक्लिप्स क्या मीनिंग बनेगा एपोक्लिप्स का? Yes, do fast. Very good. Apocalypse क्या होता है? कोई भी संकट आ जाता है, जब कोई भी बहुत बुरी कंडीशन आ जाती है, उसको हम बोलेंगे एपोक्लिप्स हो गया। क्या हो गया? एपोक्लिप्स। अच्छा, अब सिनोनिम देखते हैं हम इसके। अच्छा, अगर कोई विनाश होता है तो हम क्या बोलते हैं? डिजास्टर हो गया। क्या हो गया? डिजास्टर हो गया, यानी विनाश होना। या फिर हम क्या कह सकते हैं? ट्रेजेडी, है ना, कहते हैं ना ट्रेजेडी हो गई एक यार, यानी बहुत बुरा कुछ हो गया। और हम क्या कह सकते हैं ट्रेजेडी के लिए? कैलामिटी। कैलामिटी। सारे ऑप्शन, सारे Synonyms थे आपके पास टेस्ट सीरीज में। Catastrophe, calamity, catastrophe, disaster, tragedy, कोई भी बुरी आ, कुछ हो जाना, मिस हैपनिंग हो जाना, उससे हम बोलेंगे एपोक्लिप्स होना। क्या होना? एपोक्लिप्स होना। Okay, next option, next question की ओर चलते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इसे लाइक शेयर करना है भी। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है तो आपको क्या करना है, इसको लाइक एंड शेयर। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। चलिए बताइए मुझे एंग्विश का Synonym क्या बनेगा? तीस सेकंड्स का टाइम है आपके पास, जल्दी से बताइए। ए, बी, सी या D. Delectation, consolation, appalled, depression. Four options are there, you have to choose one option. Option number A, option number B, option number C या ऑप्शन नंबर डी। तो बताइए मुझे जल्दी से क्या बनेगा एंग्विश का Synonym। तीस सेकंड्स का टाइम है आपके पास, आपको जल्दी से बताना है एंग्विश का Synonym क्या बनेगा। अगर आपको इसके लिए कुछ Synonyms याद हैं तो वो भी मुझे बताइए। किसे कहेंगे एंग्विश?
यस, जल्दी कीजिए। एंग्विश का सिनोनिम क्या बनेगा? देखो एंग्विश का मीनिंग क्या होता है? चिंता होना, क्योंकि कोई बुरी कंडीशन आ चुकी है, माइजरी हो चुकी है, तो उसको बोलते हैं एंग्विश। जब किसी पेन में हम, किसी दुख में है, तो उसको बोलेंगे एंग्विश होना, यानी क्या होना? ग्रीफ, पेन, ठीक है, टेंशन, डिप्रेशन, डिस्ट्रेस, यानी किसमें होना? टेंशन में होना। अगोनी, पेन के लिए बहुत अच्छा वर्ड है अगोनी। तो इन सभी का मीनिंग क्या है? टेंशन में होना। क्या होना? टेंशन में होना। एंग्विश यानी grief, pain, distress, agony, depression, tension में होना। अच्छा, बाकी ऑप्शंस की बात करते हैं, यानी इसका ऑप्शन सही हो क्या होगा? D number. डिलेक्टेशन का मीनिंग क्या होता है? डिलेक्टेशन का मीनिंग क्या होता है? किसे कहते हैं डिलेक्टेशन? डिलेक्टेशन किसे कहेंगे? हमने वर्ड किया था एक दो दिन पहले ही, डिलेक्टेबल। तो बताइए मुझे डिलेक्टेशन किसे कहेंगे? यस, जल्दी कीजिए। जो डिलेक्टेशन का बता दे वो आगे कॉन्सोलेशन का बता दे, फिर अपैल्ड, सभी का मीनिंग बताइए मुझे। ये सभी क्वेश्चन आपके लिए हैं, जल्दी से बताइए। डिलेक्टेबल क्या होगा, डिलेक्टेशन क्या होगा, कॉन्सोलेशन क्या होगा, अपैल्ड क्या होगा? यस, जो फास्ट। किसे कहते हैं डिलेक्टेशन, डिलेक्टेशन, कंसोलेशन, अपैल्ड? इन तीनों का आपको मीनिंग बताना है, जल्दी कीजिए। यस, वेरी गुड। देखिए डिलेक्टेशन क्या होता है? जब खुशी होती है किसी चीज़ की, यानी हैप्पीनेस। क्या होता है? हैप्पीनेस, उसे हम क्या कहते हैं? डिलेक्टेशन। क्या कहते हैं? डिलेक्टेशन। अच्छा, नेक्स्ट वर्ड करते हैं कॉन्सोलेशन। कॉन्सोलेशन का मीनिंग क्या बताया आप सभी ने? जल्दी कीजिए, जिसने नहीं बताया वो जल्दी से मुझे बताए। कॉन्सोलेशन किसे कहते हैं? कॉन्सोलेशन बहुत बार सुना होगा, कॉन्सोलेशन प्राइज मिला उसको, अब तो याद आ जाना चाहिए कॉन्सोलेशन प्राइज। यस, क्या होता है? सांत्वना पुरस्कार, यानी किसी को सांत्वना देना, किसी को सिंपथी देना, उसको हम क्या कहते हैं? कॉन्सोलेशन करना, यानी किसी को सांत्वना देना। तो सांत्वना के लिए बहुत अच्छा वर्ड होता है सोलास। क्या होता है? सोलास। एले करना, एले करना भी क्या होता है? किसी को टेंशन कम करना, या फिर हम बोल सकते हैं सिंपथी देना। क्या देना? सिंपथी देना। इन सब का मीनिंग क्या होता है? कॉन्सोलेशन करना। क्या करना? कॉन्सोलेशन करना। ओके, नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है अपैल्ड। अपैल्ड का मीनिंग क्या होता है? किसे कहते हैं अपैल्ड? जल्दी से बताइए, अपैल्ड किसे कहेंगे? बताइए जल्दी से। एक ऐसी चीज जो क्या है, बहुत शॉकिंग है, डरावनी है, तो उसको हम बोलेंगे अपैल्ड है। क्या है? अपैल्ड। शॉकिंग होना या फिर डरावना होना। ओके, चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं।
वर्ड है आपके पास मेस्ट्रो। और मुझे जल्दी से मेस्ट्रो का सिनोनिम बताइए। चार ऑप्शन है आपके पास। A is silent, B is very fast, C is dexterous, D is gauche. चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी से मुझे बताइए इसका सिनोनिम क्या होगा। मेस्ट्रो का सिनोनिम किसे कहेंगे? यस, जल्दी कीजिए, do fast. Maestro का आपको सिनोनिम बताना है। Silent, very fast, dexterous, gauche. A option, B, C या फिर डी। जल्दी कीजिए, किसे कहेंगे मेस्ट्रो? क्या होता है मेस्ट्रो? यस, जल्दी बताइए। जो किस चीज़ में क्या है? मास्टर है। क्या है कोई पर्सन किस चीज़ में? मास्टर है, तो हम क्या बोलेंगे? मेस्ट्रो है। क्या है वो पर्सन? मेस्ट्रो, यानी क्या होना? मास्टर होना, है ना। तो उसे हम क्या कहते हैं? मेस्ट्रो। तो हम क्या कह सकते हैं? डेक्स्ट्रस, है ना। डेक्स्ट्रस क्या होता है? जो किस चीज़ में मास्टर है, स्किलफुल है, उसे हम क्या कहेंगे? मेस्ट्रो या फिर स्किलफुल या फिर डेक्स्ट्रस, या और क्या कह सकते हैं? एक्सपर्ट। आपको भी जितने सिनोनिम आते हैं बताइए। वर्चुओसो, कोनोइजर। आप सभी को कोनोइजर की स्पेलिंग भी लर्न कर लेनी है भाई। कोनोइजर की स्पेलिंग बहुत बार एग्जाम में आ चुकी है, तो आप सभी को कोनोइजर की स्पेलिंग लर्न कर लेनी है अच्छे से कि क्या होती है कोनोइजर की स्पेलिंग। डबल एन और डबल एस आता है। और हम क्या कह सकते हैं मेस्ट्रो का सिनोनिम? मास्टर होना किस चीज़ में, या फिर प्रोफिशिएंट, प्रोफिशिएंट। ओके, तो ये सब किसके सिनोनिम है? मेस्ट्रो के। क्या क्या सीखे हमने? Virtuoso, skillful, expert, proficient, connoisseur, dexterous, wizard भी बोल सकते हो, जादूगर है, है ना। तो उन सबको क्या बोलेंगे? मेस्ट्रो है। ओके, बाकी ऑप्शंस की बात करें, साइलेंट का मतलब क्या होता है? चुपचाप। अब मुझे आप जल्दी से टी से स्टार्ट होने वाला वर्ड है, साइलेंट का सिनोनिम है, बताइए मुझे किसे कहेंगे साइलेंट? चुपचाप, जो कम बोलता है, तो टी से सिनोनिम है उसका, जल्दी बताइए। यस, टू फास्ट, किसे कहेंगे साइलेंट? जल्दी कीजिए। वेरी गुड। क्या होता है? टैकीटर्न। क्या होता है? टैकीटर्न, यानी जो कम बोलता है उसे हम क्या बोलते हैं? टैकीटर्न। अच्छा, वेरी फास्ट क्या होता है? बहुत तेज चलने वाला। गॉश का मीनिंग क्या होता है? ये भी आपके लिए क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। गॉश का मीनिंग क्या होगा? आपके लिए क्वेश्चन है, मुझे जल्दी से बताइए गॉश किसे कहेंगे। चार ऑप्शंस नहीं मिलेंगे अब इसके लिए आपको, ये ऑप्शंस में से आपके लिए क्वेश्चन बनाया है, तो जल्दी से बताइए गॉश का मीनिंग क्या होगा।
जितने भी सिनोनिम आते हैं वो भी आप बता सकते हैं गॉश के लिए। यस, जल्दी कीजिए। Gauche, G A U C H E, इसको गोचे नहीं कहते, इसको गॉश कहते हैं। किसे कहेंगे गॉश? जो पर्सन कैसा है? जो पर्सन अनस्किल्ड है, यानी जो स्किलफुल नहीं है, उसको हम क्या कहते हैं? गॉश कहते हैं। तो क्या कह सकते हैं? ऑकवर्ड वे में काम करता है, ऑकवर्ड होना, या फिर हम क्या कह सकते हैं? क्लमजी हैंडलिंग, यानी जो अच्छी चीज़ों को नहीं संभाल सकता, एलिगेंट ही नहीं लग रहा बिल्कुल भी, तो इन एलिगेंट, उसको हम क्या कहते हैं? Gauche. Okay, unskilled, awkward, clumsy, inelegant, gauche. चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। यस, नेक्स्ट वर्ड है आपके पास एल्केमी या फिर एल्केमिस्ट। आपको इसका सिनोनिम बताना है। चार ऑप्शंस है आपके पास। A is catastrophic, B is reality, C is sorcery, D is shelter. तो मुझे जल्दी से बताइए एल्केमी का मीनिंग क्या बनेगा, किसे कहेंगे alchemy? Yes, too fast. Alchemy का मीनिंग क्या बनेगा? Catastrophic, reality, sorcery, shelter. Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। तीस सेकंड्स का आपके पास टाइम है, जल्दी से बताइए अपना आंसर। एल्केमी, यस जल्दी कीजिए। Catastrophic, reality, sorcery, shelter. Very good. क्या होता है अल्केमी? कौन होता है? एक ऐसा पर्सन जो जादूगर है, उसे हम क्या कहेंगे? एल्केमी कहेंगे। तो क्या कह सकते हैं इसके सिनोनिम? जो क्या करता है? जो ब्लैक मैजिक करता है, ब्लैक मैजिक, उसे क्या कहते हैं? एल्केमी। या फिर जो क्या करता है? बिविचरी। बिविच का मतलब क्या होता है? जादूगरी, बिविचरी। या फिर हम क्या कह सकते हैं? कॉन्जरी। कॉन्जुरर कौन होता है? जादूगर, तो कॉन्जरी यानी जादूगरी। ठीक है, तो जो जादू करता है उसको क्या बोलते हैं? एल्केमिस्ट। और जादू टोने को क्या बोलेंगे? एल्केमी यानी सॉर्सरी। सॉर्सरी भी इसका सिनोनिम होता है एल्केमी का। ब्लैक मैजिक, बिविचरी, कॉन्जरी, एल्केमी और सॉर्सरी यानी काला जादू। ओके, चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। इसके ऑप्शंस की बात करें तो कैटास्ट्रोफिक अभी हमने वर्ड किया था, किसे कहते हैं कैटास्ट्रोफिक? जब क्या होती है कोई ना कोई कैलामिटी, ट्रेजेडी, मिसहैपनिंग, ठीक है, डिजास्टर, कैटास्ट्रोफ, यानी कोई भी बुरी कुछ हो जाए तो उसको हम क्या बोलेंगे? एपोक्लिप्स हो गया। रियलिटी यानी जो चीज़ इमेजिनेशन में नहीं है, शेल्टर वर्ड भी अभी हमने किया है, किसका सिनोनिम देखा था? एजिस का, है ना। एजिस प्रोवाइड करना, पेट्रोनेज करना, शेल्टर करना, किसी को सपोर्ट करना, बैकिंग करना इज एजिस या फिर शेल्टर। ओके, नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। फिर से आपको कह रहे हैं कि अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है तो आपको क्या करना है, इसे लाइक शेयर जरूर कर देना है। अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, जहाँ जहाँ आप शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। ओके, तो चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चले। नेक्स्ट वर्ड है आपके पास परटर्ब। क्या वर्ड है? परटर्ब। अब मुझे जल्दी से परटर्ब का सिनोनिम बताइए। Skilled, calmed, changed, calamity. Skilled, calmed, changed, calamity. Perturb करना या परटर्ब्ड, जो क्या हो चुका है, सारे सिनोनिम वैसे है तो परटर्ब्ड, इसका मुझे सिनोनिम बताइए। स्किल्ड, कैलामिटी, चेंज्ड या फिर काम्ड। इसी कलर से लिख देते हैं आपके लिए। हाँ जी, इसका मीनिंग आपको बताना है, बताइए जल्दी से। स्किल्ड, काम्ड, चेंज्ड, कैलामिटी, कौन सा ऑप्शन सही होगा? परटर्ब्ड किसे कहते हैं? स्किल्ड पर्सन को, काम्ड को, या जो चेंज हो चुका है, या फिर कैलामिटी को बोलते हैं परटर्ब्ड। जल्दी से बताइए। वेरी गुड। देखो परटर्ब करना क्या होता है, पहले तो ये मीनिंग सीखे। परटर्ब करना होता है किसी को जान के डिस्टर्ब करना, है ना, चेंज करना उसको, तो उसको बोलते हैं परटर्ब करना। तो पहली बात तो आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। इसका रियल मीनिंग देखें तो रियल मीनिंग होता है इसका परटर्ब करना यानी डिस्टर्ब करना। अगर कोई चीज़ डिस्टर्ब हो चुकी है तो ऑब्वियस सी बात है वो चेंज हो जाएगी। या फिर हम क्या कह सकते हैं, एजिटेट करना, भड़काना किसी चीज़ को, ठीक है, एजिटेट करना, किसी चीज़ को, किसी पर्सन को अपसेट कर देना, क्या कर देना, अपसेट कर देना, डिस्ट्रेस में ले आना, डिस्ट्रैक्ट कर देना, डिस्ट्रैक्ट करना भी बोल सकते हैं, क्योंकि डिस्टर्ब करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो अपने काम से क्या होगा, डिस्ट्रैक्ट होगा, यानी चेंज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चेंज। तो परटर्ब मतलब एजिटेट करना, डिस्टर्ब करना, अपसेट करना, डिस्ट्रैक्ट करना, चेंज कर देना। ओके, ठीक है। अब मुझे स्किल्ड का मीनिंग तो आप सभी को पता ही है, अभी बताया, dexterous, virtuoso, maestro, proficient, wizard, connoisseur, ठीक है, इन सब का मीनिंग क्या होता है, स्किल्ड। अब आपके लिए अभी मैंने आपको बताया था, अब आप मुझे जल्दी से कनोइजर की स्पेलिंग लिख के बताइए। सी से स्टार्ट होती है जो कनोइजर मतलब पार्क ही है, जिसको बहुत नॉलेज है। सभी बच्चे कनोइजर की स्पेलिंग लिख के बताइए, कनोइजर की स्पेलिंग क्या होगी। पाँच सेकंड का टाइम है, दस सेकंड का टाइम आपके पास, जल्दी बताइए मुझे कनोइजर की स्पेलिंग लिख के बताइए कमेंट बॉक्स में। कनोइजर की स्पेलिंग क्या होती है, क्योंकि बहुत बार एग्जाम में आ चुके हैं कनोइजर। किसे कहते हैं कनोइजर, जल्दी कीजिए।
कनोइजर। वेरी गुड। क्या होता है? C O double N O I double S E U R, connoisseur. Okay, चलिए नेक्स्ट वर्ड है आपके पास काम्ड। काम्ड का मतलब क्या होता है? जो बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल पर्सन ऐसा है कि जो बिल्कुल शांत रहता है, है ना, गुस्से में नहीं रहता, एजिटेटेड नहीं है, उसको हम क्या बोलेंगे? काम्ड होना। सभी को पता होगा। कैलामिटी वर्ड अभी हमने दो बार कर लिया, कैटास्ट्रोफ, डिजास्टर, ठीक है, ट्रेजेडी, एपोक्लिप्स, यानी कोई ना कोई बुरी कंडीशन आ जाए तो उसको हम क्या बोलेंगे? कैलामिटी हो गई है, डिजास्टर हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। यस, नेक्स्ट वर्ड है आपके पास ऑगमेंट। क्या वर्ड है? ऑगमेंट। चार ऑप्शन है आपके पास, फिर से वही डिफेम करना ए ऑप्शन में कह रहा है, बी में कह रहा है एग्जाल्ट, सी में कह रहा है लॉथ, डी में कह रहा है कंटेंटेड। तो आप मुझे जल्दी से बताइए ऑगमेंट का सिनोनिम क्या बनेगा? डिफेम करना, एग्जाल्ट करना, लॉथ करना, या फिर कंटेंट करना, या फिर कंटेंटेड। तो मुझे जल्दी से बताइए option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। ऑगमेंट का आपको सिनोनिम बताना है, जल्दी कीजिए, तीस सेकंड्स का टाइम है आपके पास, do fast. क्या मीनिंग बनेगा ऑगमेंट का? डिफेम, एग्जाल्ट, लॉथ, कंटेंटेड। जल्दी कीजिए, ए, बी, सी या फिर डी, चार ऑप्शन में से आपको सही ऑप्शन चूज करना है, जल्दी कीजिए। ऑगमेंट का सिनोनिम क्या बनेगा? डिफेम, एग्जॉल्ट, लॉथ या फिर कंटेंटेड। ए, बी, सी या फिर डी, चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन आपको चूज करना है। वेरी गुड। क्या होता है ऑगमेंट का मीनिंग? ऑगमेंट मतलब किसी चीज़ को बढ़ाना, किसी की फेम, फेमस होने को किसी को बढ़ाना, या किसी चीज़ को इंक्रीज करना, किसी चीज़ को बूस्ट करना, उसको हम क्या करते हैं? ऑगमेंट करना। क्या करना? ऑगमेंट करना। तो क्या हो सकता है ऑगमेंट का मतलब? पहला ऑप्शन तो हो जाएगा, एक मीनिंग तो इसका क्या हो जाएगा? इंक्रीज करना, या फिर हम क्या कह सकते हैं? एनश्राइन करना। क्या करना? एनश्राइन करना। या फिर हम क्या कह सकते हैं? बूस्ट करना। क्या करना? किस चीज़ को बूस्ट करना। डिग्नीफाई करना यानी पवित्रता देना, उसके लिए अच्छी अच्छी चीज़ें बोलना, डिग्नीफाई करना। ओके, या फिर एग्जॉल्ट करना, क्योंकि एग्जॉल्ट का मीनिंग क्या होता है? प्रेज करना। क्या करना? प्रेज करना, एकोलेड करना। ठीक है, तो उसको हम क्या बोल देंगे? ऑगमेंट करना। ओके, तो option number B is the correct one. अच्छा, डी फेम क्या होता है बताइए, जल्दी से बताइए। डी फेम के सिनोनिम बताइए अगर किसी को याद है तो। डी फेम के सिनोनिम आपको बताने हैं, जल्दी कीजिए। क्या होंगे डी फेम के सिनोनिम?
डिफेम करना किसी को, इसी सा वर्ड है, किसी की क्या करना, किसी की रेपुटेशन खराब करना, उसको हम क्या बोलेंगे? डिफेम करना। क्या करना? डिफेम करना। तो इसके सिनोनिम क्या हो सकते हैं? क्रिटिसाइज करना, ठीक है, कंडेम करना, चेस्टाइज करना, या फिर लंबास्ट करना, बिरेट करना, डिक्राई करना, डिग्रेड करना। कल वाली वीडियो में हमने किए थे वर्ड्स डिफेम के, डिग्राई करना, decry, degrade, defame, criticise, condemn, chastise, lambast, berate. Okay, exalt हमने देख ही लिया, प्रेस करना। लोथ अभी हमने पढ़ा था, क्या मीनिंग होता है लोथ का मीनिंग? हेट करना। क्या करना? हेट। अब आप मुझे जल्दी से कंटेंटेड का मीनिंग बताइए, सभी बच्चों के लिए क्वेश्चन है, कंटेंटेड का क्या मीनिंग होता है, जल्दी से मुझे बताइए, जल्दी कीजिए। कंटेंटेड का आपको मीनिंग बताना है। यस, do fast. Contented का मीनिंग क्या होता है बताइए, क्या मीनिंग होता है कंटेंटेड का बताइए अभी फिर जल्दी से, जल्दी कीजिए। कंटेंटेड का मीनिंग आपको बताना है, सभी बच्चों को आंसर देना भी, जल्दी कीजिए। कंटेंटेड का मीनिंग क्या बनेगा, किसे कहेंगे कंटेंटेड हम? क्या होना, क्या हो जाते हैं तब हम बोलते हैं I am contented. जब क्या हो जाते हैं? सेटिस्फाइड हो जाना। क्या हो जाना? सेटिस्फाइड हो जाना, उससे हम क्या कहते हैं? कंटेंटेड होना। क्या होना? कंटेंटेड यानी सेटिस्फाइड होना। ओके, चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपके पास एफ्लिक्शन। अब मुझे जल्दी से एफ्लिक्शन का मीनिंग बताइए, option number A, B, C या डी। एफ्लिक्शन का आपको सिनोनिम बताना है, जल्दी कीजिए। क्या बनेगा एफ्लिक्शन का synonym? Option number A, option number B, C या फिर डी। चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन एफ्लिक्शन का सिनोनिम बनेगा, जल्दी कीजिए। ए, बी, सी या डी। मिसहैप, बी में कह रहा है फॉर्चून, सी में कह रहा है प्रोटेक्शन, डी में कह रहा है कामनेस। तो बताइए क्या होता है एफ्लिक्शन? मिसहैप होता है, या फॉर्चून होता है, या प्रोटेक्शन होता है, या कामनेस होता है? एफ्लिक्शन Synonyms में से क्वेश्चन दिया है मैंने भी, जल्दी बताइए। पढ़े होंगे सिनोनिम, याद किए होंगे तो अच्छे से पता होगा, सभी को पता होगा। जल्दी कीजिए। भी आपके पास फिक्स मैटर है, इतने में से आपके क्वेश्चन आना है, तो आपको उस मैटर को अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। इतना तो आप कर ही सकते हैं ना कि जो मैटर आपके पास है उसमें से आपसे क्वेश्चन पूछना है, तो उतना को तो अच्छे से रेडी कीजिए। उतना करते करते हम एक दिन काफ़ी वोकैब लर्न कर लेंगे। तो बताइए मुझे जल्दी से एफ्लिक्शन का मीनिंग क्या बनेगा? मिसहैप, फॉर्चून, प्रोटेक्शन या कामनेस? वेरी गुड। देखिए क्या बनेगा इसका आंसर, ए नंबर ऑप्शन। क्या बनेगा? ए। होता क्या है एफ्लिक्शन? एफ्लिक्शन होता है कोई भी बुरी चीज आ जाए, आपके ऊपर संकट आ जाए, यानी एपोक्लिप्स। क्या हो जाए? एपोक्लिप्स। एपोक्लिप्स की भी स्पेलिंग आप सभी लिख के देख लेना भी क्या होती है, ठीक है। तो एपोक्लिप्स होने को हम क्या बोलेंगे? क्या हो जाता है? कोई भी मिसफॉर्चून आ जाता है, मिसहैप हो जाता है, मिसहैप, मिसफॉर्चून, एपोक्लेप्स, ट्रेजेडी, ठीक है, डिजास्टर। अब इतनी बार एक वर्ड लर्न करेंगे, इतनी बार एक वर्ड को लिखेंगे तो ऑब्वियस ही बात है वो हमें टिप्स पे लर्न हो जाएगा। कैलामिटी, कैटास्ट्रोफ, है ना, यानी कोई भी बुरी कंडीशन आ जाए आपके साथ उसको बोलेंगे एफ्लिक्शन। मिस हैपनिंग होना, मिसफॉर्चून होना, एपोक्लिप्स होना, calamity, catastrophe, disaster, tragedy, misery, कोई भी बुरी कंडीशन। ओके, ठीक है। फॉर्चून क्या हो जाएगा? इसका एंटोनिम हो जाएगा। फॉर्चून तो क्या होता है? अच्छा भाग्य, है ना, फॉर्चुनेटली, बाय चांस, उसको बोलते हैं फॉर्चून। प्रोटेक्शन करना क्या होता है? सुरक्षा करना, यानी एडजस्ट करना, शेल्टर करना, टू प्रोवाइड शेल्टर, उसको हम क्या बोलते हैं? प्रोटेक्शन कहते हैं। कामनेस भी अभी हमने वर्ड किया। कामनेस क्या होता है? जब कोई पर्सन क्या रहता है, बहुत शांत रहता है, यानी सीरीननेस होना, सूथनेस होना, बिल्कुल शांत रहने वाला पर्सन है, काम पर्सन है, उसको हम क्या बोलेंगे? कामनेस है उसके अंदर। ओके, तो चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपके पास अगैपे। अब आप मुझे जल्दी से अगैपे का मीनिंग बताइए। बहुत अच्छे वर्ड हैं, बहुत अच्छे ऑप्शंस भी हैं इसके अगैपे के, तो बताइए जल्दी से अगैपे किसे कहते हैं? ए, बी, सी या डी? चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा अगैपे का? तीस सेकंड्स का टाइम है आपके पास। और जितने भी बच्चे इस सीरीज़ को देख रहे हैं सभी इसे एक थम्स अप दे दें, लाइक कर दें, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें, खुद भी पढ़ें, औरों को भी पढ़ने के लिए मोटिवेट करें। तो बताइए मुझे जल्दी से अगैपे का मीनिंग क्या होगा? अगैपे, ये अगेप नहीं है, अगैपे। इनडिफरेंट, प्लेसिड, स्टोइक या फिर astonished. Option number A, B, C या डी, चारों में से कौन सा सिनोनिम बनेगा अगैपे का? बताइए जल्दी से। इनडिफरेंट, प्लेसिड, स्टोइक, एस्टोनिश्ड, चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी कीजिए। चारों में से कौन सा सिनोनिम बनेगा? इनडिफरेंट होगा, प्लेसिड होगा, स्टोइक होगा या एस्टोनिश्ड होगा? जल्दी कीजिए। Yes, too fast. Astonished, stoic, placid, indifferent, चार ऑप्शन है आपके पास। अगैपे कैसे याद किया था? वीडियो सुनी होगी अच्छे से तो याद होगा होगा, है ना। हमने क्या बोला, किसी का फेस है, जब मुंह खुला का खुला रह जाता है, यानी गैप आ जाता है मुंह में, अगैपे हो जाता है। यानी कब आता है? जब हम चौकन्ने हो जाते हैं ना, जब हम एकदम से सरप्राइज हो जाते हैं तो उसको बोलेंगे अगैपे होना, यानी एस्टोनिश्ड हो जाना। क्या हो जाना?
एस्टॉनिश हो जाना, या फिर हम क्या बोल सकते हैं? एघास्ट। बहुत अच्छा वर्ड है अगॉस्ट। ये कैसे याद करें? गॉस्ट याद होते हैं, गॉस्ट भूत, भूत को देख के हम क्या हो जाएंगे? अघास्ट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? अघास्ट। बहुत अच्छा वर्ड है, प्रोनाउंसिएशन भी बहुत अच्छा है, अघास्ट। ठीक है, तो अगैपे, अघास्ट, एस्टॉनिश्ड, सरप्राइज्ड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट ऑप्शंस की बात करें तो इनडिफरेंट का मीनिंग क्या होता है? जल्दी से बताइए, इनडिफरेंट किसे कहेंगे? इजी सा वर्ड है। डिफरेंट कौन होता है? अलग या चेंज, और इनडिफरेंट जो किसी के आने से चेंज नहीं होता, यानी उदासीन है। कैसा पर्सन है? उदासीन, जिसे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, वो पर्सन कौन है? उदासीन है। उसे हम क्या बोलते हैं? इनडिफरेंट होना। क्या होना? इनडिफरेंट। डिफरेंट होना यानी सबसे अलग हो जाता है या फिर कोई फर्क पड़ता है, और इनडिफरेंट कोई फर्क ही नहीं पड़ता। अच्छा, प्लेसिड का मीनिंग क्या होता है? अब ये सब आपके लिए क्वेश्चन है। अब मुझे आप प्लेसिड के Synonyms बताइए अभी जल्दी से, कल परसों ही करवाएं आपको। प्लेसिड के सिनोनिम बताइए, आप सभी के लिए क्वेश्चन है। प्लेसिड के क्या सिनोनिम बनेंगे? जल्दी कीजिए। प्लेसिड के सिनोनिम क्या बनेंगे? Yes, do fast. या मीनिंग क्या होता है प्लेसिड का बताइए। प्लेक से याद किया था हमने, प्लेक। अभी दो बार वर्ड इसका सिनोनिम हमने कर लिया प्लेसिड का। यस, जल्दी कीजिए, प्लेसिड के सिनोनिम बताइए। सभी बच्चे कमेंट करके बताए भाई क्या मीनिंग होता है, क्या सिनोनिम होते हैं प्लेसिड के। यस, वेरी गुड, बताइए भी प्लेसिड का सिनोनिम क्या होता है। हाँ जी, देखिए प्लेक का मतलब क्या होता है? शांत। तो प्लेसिड का मीनिंग क्या बनेगा? जो पर्सन क्या है? काम है, काम है, शांत रहता है, सूथ है। क्या है? सूथ, ठंडा रहता है हमेशा, सीरीन। ठीक है, प्लेक करना यानी मॉलिफाई करना, ट्रैंकुलाइज करना, मोलिफाई करना, सीरीन होना, सूथ होना, काम्ड होना, जो ज़्यादा भड़कता नहीं है, उसे हम क्या बोलते हैं? प्लेसिड बोलते हैं। ठीक है, स्टोइक क्या होता है? स्टोइक का भी मीनिंग बताइए आप मुझे, सभी बच्चे स्टोइक का मीनिंग बताइए, किसे कहते हैं स्टोइक? जल्दी कीजिए, स्टोइक क्या मीनिंग बनेगा स्टोइक का? जो पर्सन क्या है, जो पर्सन इनडिफरेंट है, उसी को हम क्या कहते हैं? स्टोइक। एक ऐसा पर्सन जिसे सुख दुख से कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे हम क्या बोलते हैं? स्टोइक बोलते हैं। यानी इनडिफरेंट, ऐसी स्टेटमेंट आती है सीधा और आ भी चुका एग्जाम में, indifferent to pleasure and pain, जिसको सुख और दुख से कोई फर्क नहीं पड़ता उसको हम क्या बोलते हैं? स्टोइक बोलते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। लास्ट वर्ड है आपके पास, हाँ जी, वर्ड है आपके पास ब्लैंडिश, बहुत ही अच्छा वर्ड है भाई। बताइए मुझे इसका सिनोनिम क्या बनेगा फिर। ए में कह रहा है हार्ड वर्किंग, बी में कह रहा है स्टिल्थी, सी में कह रहा है साइकोफेंसी, डी में कह रहा है कंडेम। ए बी सी या डी, चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी से बताइए। ब्लैंडिश का आपको सिनोनिम बताना है। ए में है हार्ड वर्किंग, बी में है स्टिल्थी, सी में है साइकोफेंसी, डी में है कंडेम। जल्दी कीजिए, तीस सेकंड्स का टाइम है आप सभी बच्चों के साथ के पास। तो बताइए ब्लैंडिश का मीनिंग क्या होगा। तीस सेकंड्स का टाइम है आप सभी के पास। ए बी सी या डी, हार्ड वर्किंग, स्टिल्थी, साइकोफेंसी या कंडेम। ब्लैंडिश का आपको सिनोनिम बताना भी क्या होता है। वेरी गुड, सी साइकोफेंसी। क्या होता है? सी मीन्स साइकोफेंसी। देखिए ब्लैंडिश करना क्या होता है। ब्लैंडिश करना यानी जो बहुत ही एग्जैजरेट वे में किसी की प्रेज करता है, एग्जैजरेटेड वे में क्या करना, किसी की प्रेज करना, उसे हम क्या कहेंगे, ब्लैंडिश करना। यानी किसी की क्या करना, किसी की चापलूसी करना। क्या करना, किसी की चापलूसी करना, उसे हम क्या कहेंगे, ब्लैंडिश। ठीक है, तो इसके synonyms क्या हो जाएंगे ब्लैंडिश के? पहला तो फ्लट्री, ठीक है, साइकोफेंसी। फ्लैटरी अगर किसी पे फ्लैट है तो आप उसके क्या करेंगे, उसकी चापलूसी करेंगे। सारे synonyms हम दोबारा से याद करते हैं। अगर हम किसी पे फ्लैट है तो हम क्या करेंगे, उसकी चापलूसी करेंगे। बटरिंग, मक्खन मारते हैं यानी चापलूसी करना। तलवे चाटने को क्या बोलते हैं, बूट लिकिंग, बूट को लिक करना यानी उसकी चापलूसी करना, उसके आगे पीछे घूमना। साइकोफेंसी, साइको लोग होते हैं जो पागल लोग होते हैं, वैसे तो उसकी स्पेलिंग पी से स्टार्ट होती है, लेकिन साइको लोग फैंसी फैंसी देके क्या करते हैं, लोगों को चापलूसी करते हैं लोगों की, है ना। तो साइको फैंसी, ब्लैंडिश, ब्ला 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 बोलते जाना, है ना, ब्लैंडिश करना। या फिर toady, T O A D Y, toady, ये हमने कैसे याद किया था, पंजाबियों में क्या बोलते हैं, थोड़ी थोड़ी, है ना। तो वैसे बोल बोल के सबको क्या कर लेते हैं, अट्रैक्ट कर लेते हैं, उनकी चापलूसी कर देते हैं ना। या फिर हम क्या कह सकते हैं, टैफी। अब टैफी से याद कैसे करें, टॉफ़ी, टॉफ़ी देख के हम किसी की क्या करेंगे, उसको अपनी तरफ, अपनी तरफ लाने की कोशिश करेंगे, यानी उसकी चापलूसी कर रहे हैं हम, है ना। तो इन सब का मीनिंग क्या होता है, ब्लैंडिश करना। क्या करना, ब्लैंडिश करना, किसी की चापलूसी करना। ओके, एक इसके लिए एक और वर्ड भी होता है, इन सब का स्क्रीनशॉट ले लें आप, फिर मैं वो भी बताती हूँ आपको। यस, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लिए इसका। ठीक है, एक वर्ड होता है एड्यूलेशन।
एड्यूलेशन ये कैसे याद करें? जो एडल्ट लोग होते हैं वो क्या करते हैं? चापलूसी करते हैं जिसके ऊपर वो फ्लैट होते हैं, तो एड्यूलेशन करना इज चापलूसी करना। ओके, तो चलिए नेक्स्ट ऑप्शंस की बात करें। हार्ड वर्किंग, मेहनती है। अब मुझे मेहनती जो पर्सन होता है उसके सिनोनिम बताइए आप मुझे जल्दी से। हार्ड वर्किंग के सिनोनिम बताइए, क्या होगा हार्ड वर्किंग के synonyms, जल्दी कीजिए। किसे कहते हैं हार्ड वर्किंग? आई से एक सिनोनिम स्टार्ट होता है, बहुत अच्छा वर्ड है हार्ड वर्किंग का, आई से स्टार्ट होता है। इंडस्ट्रियस, क्या होता है? इंडस्ट्रियस। तो जो पर्सन बहुत हार्ड वर्किंग है उसको हम क्या बोलेंगे? इंडस्ट्रियस है। कैसा पर्सन है वो पर्सन? इंडस्ट्रियस है। ठीक है। स्टिल्थी का मीनिंग क्या होता है बताइए मुझे। स्टिल्थी का मीनिंग, वर्ड के बीच में ही मीनिंग छुपा हुआ है। स्टिल्थी, स्टिल्थी किसे कहते हैं? स्टिल्थी किस तरीके से काम करने को हम बोलेंगे स्टिल्थी? जल्दी कीजिए। क्या होता है? चोरी छुपके। कैसे करना? चोरी छुपके। जब हम, हम कोई काम चोरी छुपके करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? स्टिल्थी। क्योंकि इसके मीनिंग में क्या लिखा हुआ है देखो, स्टील। स्टील का मतलब क्या आता है? चोरी करना। यानी अगर हम कोई काम कैसे कर रहे हैं, सरेप्टिशियसली, सरेप्टिशियसली, उसको हम क्या बोलेंगे? स्टिल्थी। ठीक है, कैसे करना? चोरी छुपे काम करना। या फिर हम क्या बोल सकते हैं इसके लिए? क्लैंडेस्टाइन। ठीक है, क्लैंडेस्टाइन का मतलब भी क्या होता है? चोरी छुपके से। ठीक है, लास्ट ऑप्शन है आपके पास कंडेम। अभी हमने किया था कंडेम का मीनिंग क्या किया था हमने? Criticise, condemn, chastise, lambast, berate, defame, decry, degrade. Okay, तो ये सब हमने किसके लिए सिनोनिम किए थे? कंडेम के। ठीक है, तो this is all about today. अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है, अगर आपने इसको एंजॉय किया है तो आपको क्या करना है, आपको इसे लाइक करना है और शेयर करना है जहाँ जहाँ भी आप शेयर कर सकते हैं। ओके, तो क्या करना है और आपको कल के लिए, कल के लिए आपको वीडियो फोर वोकैब शो, जब आप वोकैब शो वाली प्लेलिस्ट में से वोकैब शो वाली निकालोगे तो उसमें से वो वोकैब शो की प्लेलिस्ट निकालोगे तो वहाँ पर जो Part4 है, ठीक है, वो आपको कल के टेस्ट के लिए प्रिपेयर करना है। नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप Part4 को क्लिक करोगे तो वो जो वीडियो होगी उसे प्रिपेयर कीजिए, उसका आपका कल टेस्ट होगा। और घर पे रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, बाहर ना जाइए। Thank you so much. मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, कल वाली वीडियो में, कल नौ बजे, राइट नौ बजे। Okay, thank you so much, bye bye, take care.